सलाम नमस्ते सस्त्रे कल के आज चल के बूलती पब्लिक चुलमशादे वेलकम बेक टू न्यू व्लोग वेरी वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों आज का व्लोग बहुत ही खास होने वाला है बिकोज आज हमारे फ्रेंड बाला बागवान रिहा होके आ रहे हैं बाइज़त ब करीर होती है तो लंगर भी होता है तो आजम चलिंगे उस लंगर में और बाला बाही से भी मिल जाए हैं कि हमती ही इस्पेशल डे है औरvention ही मज़ा आने वाला है तो ब्लोग में बने रही है आपको भी बहुत मज़ा है कि तो दोस्त마ं हमारे ड्रीम का टाइम हो चुगा है और आज हम एक चीज़ अंबॉक्सिंग करने वाले हैं आपके सामने, एमेजोन से हमने मशिन गन बुलाई की, जो मसाज के लिए गन भी वो बुलाई है, क्योंकि हमें मसाज की बहुत ज़्यादा ज़रुवत है, बोडी के आए हमारी ग्रो हो रही है, तो इसलिए क्या है कि मस में कभी कभी क्रेंप आजाते हैं या मसल्स में टाइड ने साजाती है, तो उसके रिलीव के लिए हमने एमेजोन से मसाज गण बुलाई की, तो आपको आज दिखाते हैं, अन्बॉक्सिंग करते हैं, और फर्मान अभी एमेजोन से लेके ही आया है, बस और पांच मिन में अन्बॉक्सिंग कर लेगे, फिर उसके बाद हम जीव जाएंगे, तो फर्मान तुम लिया हो, आज हालत बहुत टाइट दिखी ली तुमारी, क्या थाकान नहीं उतरी, तो फर्मान आज टायड है थोड़े से, वर्काउट तो करना है, यह हमारी मसाज गण है, तो इसको ख इसको देखते हैं कि इसमें क्या लिकलता कहीं, इसमें साबून की टिकिया ना लिकल जाए, टेकिंग तो जोड़दार है यार, और बेग भी अच्छा है, काफी अच्छी क्वालीटी दिख रही है फर्मा, बेग की तो लग रही है, गन की देखते हैं, लग ज़ए, बारी ह है क्वालीटी की चीज़, हाँ यह गोल वाला ही लगाओ, गोल वाला ही लगाओ, इधर पीछे से चालू होगी, हाँ, जर चालू करके देखो, यहां से होगी, सेट होगी यहां से, है जोर दा, कमर पर करके देखें एक बार, लाओ, गन दिखाओ जाओ, अब यह वाज नहीं है, इसके यूज करने के तरीके है, तो दोस्तों, यह हमारी मशाज गन है, और यह लाइफ लॉंग की है, और गन तो अच्छी है, अब इसकी ज़रूरत हमें बहुत ज़्यादा है तो आपको दिखाया, अन्बोक्सिंग करके हमने अब चलते हैं जीम, तो दोस्तों, जीम का टाइम हो चुका है, और फर्मान शरीफ आज चुके हैं, कसे वेट करना है हमारा, तो चलते हैं, जीम और तावर्टोर वरकाउंटी स्टार्ट हो चुका है, हमारा ती मसल्स का, औ और फर्मान की क्या हलत है, पर्मान से बूचते हैं, हाँ फर्मान जी, क्या हल चाल, किसा था अवरकाउंट कल का, चला है, फिर आज तायार हो आप, पावर पुल, चलो, और दवाई है, दवाई है, दवाई है, तो फाइनली दोस्तों, हम जीम पोच गए हैं, और ये हमारा जीम है, इस जीम का नाम है, मसल फेक्टरी, जो की हमारे फ्रेंड महन भाई की है, महन भाई इस जीम के ओनर है, तो काफी अच्छा जीम है, इनका बहुत बड़ा जीम है, और अभी क्या है के गना चेतूरती है, तो जीम में पूजा चलती है, शाम के टाइम, तो ये यहाँ पर पूझा हो रही है और फरमान जो है फ्री वर्क आउट ले रहा है और क्या कहते हैं डीरिंग वर्क आउट भी हमें بीसी डबल ए और ग्लुकोस की थोड़ी सी जरूरत पड़ती है क्यों कि हमारा वर्काऊट थीन मसल का चल रहा है तो तीन मसल में क्या होता है कि एनरजी डाउन हो जाती है और तक्रीबन तक्रीबन दो से धाई घंटे वरकाउट हमें करना पड़ता है और अभी फर्मान की बलकिंग चल रही है तो बलकिंग में ज्यादा एनरजी के ज़रूरत परती है इसलिए हम परफेक्ट प्रोटीन का BC डबले ले रहे हैं अगर आपको चाहिए हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूगा आप आप और आनलाइन दोनों तरीके से बाइख कर सकते हैं और वाट्सप नंबर भी दे दूगा आपको चोकलेट नहीं मिली आपको एपी बड़े था तो वहां तो बहुत सारे बच्चों का हई बड़े होता है आपको छोकलेट नहीं मिलती इस तो फिर उने चॉकलेट भूब होगी तो फिर मुझे प्रोना नहीं है अपन को अच्छा लगता इसकुल में बहुत है अच्छों के आराम से खेलो कुदो सीखो और आगे बढ़ो कि अच्छों के लिए इंटर्नेशनल जाना इंडिया से भार जाना है तो अब कैसे रहोगी वहां पर रशिया जा सकती हो यूकरेन जा सकती हो अमेरिका बंगलादेश नेपाल कुछ बनना है तो फिर आप रहोगी तो फिर कैसे भार कैसे जोगी रशिया कैसे जाओगी डाक्टर रोते ही है अपने टेस्ट कर रहा है तो दोस्तों आज कनेक्शन होने वाला है जीओ फाइबर का शानू का और भाया है प्लान है 10 Mbps वाला तो भाया इंस्टाल कर रहा है और हमारे राहूल भिया ने कनेक्शन दे दिया आएगा अच्छन देख अच्छन देख अच्छन देख रहा है करो लाइक करो बहुत तुभाइन से चलती है हमार वही का शेदर बढ़ी आच्छा ना अब किसी को लिखने के दरुद नहीं है समकी निगा लगा दिगे उस दिन के बाद कभी ने उत्या हुए हनीमा तो छुपा रही है तो बहुत मिल गए तुझे जो एक महीने के रोजा रखे अगर च्छे रोजा और रख ले तो अलाव दू साल पर के रोजों का सबाह बता पर में एक उत्तर अब्यती जाई तीन सो और च्छे पर एक उत्तर रख गया साथ तीन सो ये हैं मेरे आखा की करम नमाजिया अल्ला ताला मुझे और आप सब को एक उन्नेक बनाएं तो मेरे आखा आए हैं तीन फैलाने के लिए उनों क्या आए हैं दोस्तों हमारी कालोनी में वास का प्रोग्राम रखा गया है आप सबी को पता है कि ये महीना एद मिलाद النबी का महीना है तो इस महीने में हमारी कालोनी में दस दिन तक वास होते हैं और वास में तकरीर होती है नात खानी होती है और लंगर का भी प्रोग्राम होता है तो अ पूरे आलम के लिए दौा की जाती है हम पर, तो बहुत सुकून मिलता है हमारी जो मस्जिद के मौलाना है वो भी नात पढ़ रहे हैं और दौा भी करते हैं, तो माशाईलाश बहुत आच्छा महुल रहता, बहुत अच्छा लगता है और फिर दुआ के बाद लंगर चालू हो गया है और यहां पर हमारे सारे दोस्त बेटे हुए हैं देख पे और यह सब को सर्व कर रहे हैं सब को अच्छी तरह से खिलाते हैं कालोनी के जितने भी लोग हैं वो बहुत अच्छी खिद्मत करते हैं हमारे अबुजर हो गया और जावेद हो गया यह सारे जो दोस्त हैं हमारे और भाई हैं तो बहुत अच्छी खिद्मत करते हैं और सब को अच्छे से खिलाते हैं और आज हमारे आप बनाता आलू कीमा जो की बहुत टेश्टी था माशालला मैंने खुद भी लंगर खाया तो मुझे मज़ा आगया और जो नुक्ती बनवाई थी वो नुक्ती इंदोर से आई थी बहुत जादा टेश्टी थी और बहुत लजीज थी और लंगर में तो खाना बनता ही बहुत अच्छा है चाहला बहुत अच्छा खाना बनता है और सभी लोग आते हैं खुश होके जाते हैं और इस लंगर में ऐसा होता है कि सभी लोग चंदा भी देते हैं कोई परसनल भी अपनी तरफ से लंगर करवाता है तो बहुत सारी तरीके से लंगर होते हैं और लंगर होना चाहिए क्योंक आका की मिलाद का दिन है आका के मिलाद का महीना है तो फिर खुशी में तो लंगर तो बनता ही है और ऐसा हो इनी सकता कि अगर तक्रीर का प्रोग्राम है और लंगर ना हो तो मज़ा नहीं आता है तो हमारी गालोनी में तो हर साल लंगर होता है और बहुत मज़े आते हैं तो दोस्तों जली से ये खौन लगवा लेते हैं क्योंकि सारी पब्लिक जो है वो काफी देर से इंतजार कर रही थी तो लंगर अच्छी तरह से हो जाएगा खिला दींगे सबको तो फिर घर चलींगे और हम भी लंगर खाएंगे जो टी-शिट है वो टी-शिट पहिनके घूमरा है माशालला काफी अच्छी लग रही है और बहुत दिनों से वो मुझे के रहा था कि मुझे टी-शिट चाहिए तो एक टी-शिट उसे मैंने गिफ्ट कर दी है और बहुत अच्छी टी-शिट है ये और फेजान भाई की तो बाती है लगे फेजान भाई तो बहुत महनत करते हैं और बहुत जजबाती इनसान है ये कि एक टी-दीन की खिद्मत करते हैं और दीन के काम में सबसे ज़्यादा आगे रहते हैं हमारे अबूजर, जावेद और फेजान ये जो लोग हैं, अल्ला ने बहुत ज़्यादा कबूल किया है और बिल्ला को आप जानते हैं, बिल्ला तो बहुत खुंकार आदमी है चूल मचा दो, चूल मचा दो तो दोस्तों ये हमारे सारे खौन लग चुके हैं अब बारी बारी से क्या है कि हम खोनों को चालू कर देंगे और ये इस तरब जो है औरतें बेटी हुई हैं तो सबसे वहले औरतों को लगाते हैं क्योंकि औरतें बहुत कशर घान मशा देती हैं बहुत चिल्ला थी अबुजर कैसा बना जावेद तो दोस्तों आज की व्लोग को करते हैं हम यहीं एंड मिलते हैं एक नए व्लोग में तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा खायल रखी चैनल पहना है तो लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब पर ना भूलिए तब तक के लिए शब्भा खैर